आउज बिल्लाहिमने शहित्वाने रवाजीन बिस्मिल्लाहित्वाने रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मुफिन रजा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूड़न्ट सपोर्ट सर्विस यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो IT430 e-commerce की जो हमारी assignment number 1 आई हुई है सप्रिंग 2020 की उस हवाले से है assignment शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैंने दो new YouTube चैनल स्टार्ट किये हैं और उसमें जो है मैंने एक 24R7 teachers online शुरू किया है और दूसरा चैनल जो है वो key to success है तो 24R7 teachers online पर मैंने अपने बहुत सारे lectures different subject के almost 15 subject हैं उनके रखे हैं तो अब 24R7 teachers online जाईए और उन lecture से भी ज़रूर फाइदा उठाएं और जो key to success है इसको बताने का जो मकसद है वो यह है कि मैं आप लोगों को exam की तयारी में भी help out कर सकूँ तो वहां पर मैंने आपके mid term और final term के हवाले से काफी अच्छा material रखा है जो आपको इनकी तयारी में helpful होगा तो मेरी तमाम दोस्तों को से एक गुषारिश है कि वो 24 hour 7 teachers online और key to success पर जाएं और वहां पर जो material available है उससे भी फाइदा उठाएं और उन channels को भी subscribe करें उनका जो URL है वो दोस्तों आपको screen के उपर भी नजर आ रहा है और इस video की description में भी मैंने add कर दिया है तो आप असानी के साथ उन channels के उपर जा सकते हो दोस्तों बात कर लेते हैं हम अपनी assignment की तो assignment की हम सबसे पहले requirements देख लेते हैं दोस्तों यह जो हमारी IT430 की assignment है इसमें हमें एक ही task दिया गया है task किया है you have to write the HTML code to show the output as following screenshot you have to write your own VUID name father name should be in text boxes all the values in the table should be center aligned दोस्तों हमने यह एक हमें image दिखाया गया है इसके उपर देखें एक file पे जो है आपको आपकी university का जो logo है वो नजर आ रहा है उसके बाद दूफरी file पे जो है आप लोगों को VUID name father name और उसके बाद नीचे एक यह table नजर आ रहा है तो हम लोगों ने यह बनाना इस table में भी आपको चार column है इस में semester है, degree है, subject है, grade है और नीचे उसको fill किया गया है दोस्तो यह है हमारी इस assignment की requirement बढ़ते हैं इसके solution की तरफ, दोस्तो solution के लिए हम लोग क्या करेंगे हम लोग सबसे पहले notepad open करेंगे, notepad open करने के बाद इसके अंदर जो है, हम अपना HTML का code लिखेंगे और फिर उस file को हम लोग save करेंगे with the extension of .html, उससे हमारी एक output वाली file generate होगी और वो file आप लोगों ने LMS के उपर upload करनी है, तो दोस्तो इसको मैं आपको slide के उपर तो इसका code नहीं दिखाऊंगा बलके मैं आपको live टाइप करके और यह सारा करके दिखाने वाला हूँ, तो चलिए जी, हम लोग start के button पर click करते हैं start के button पर click करने के बाद आपने search box के अंदर जो है, वो notepad लिखना है, जब आप search box के अंदर notepad लिखेंगे लिखेंगे, तो आपको यहां पर जो है, notepad का icon नवर आएगा, आप इसके उपर click करेंगे, तो आपके सामने जो है, वो notepad ओपन हो जाएगा, अब इस notepad के अंदर जो है, हम लोगों ने अपना HTML का code लिखना है, लेकिन उफ़े पहले जो है, आप लोगों ने एक छोटा कर लेना है, और उसको अपनी किसी drive के अंदर जो है, वो save कर लेना है, for the time being, जो है, मैं आपको जो है, दुबारा वापफ desktop पे लेके चलता हूँ, और अपने PC में, जहां पे मैंने वो लागों जो है, वो रखा हुआ है, तो यहां पे देखें, मैंने eDrive के अंदर जो है, एक अपने channel Key to Success, जो मैंने नया YouTube channel है, जहां पे आपको mid term और final term के हवाले से काफी अच्छा material available है, तो आप बहुत कम वक्त के अंदर जो है, वहां पे बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं, तो यहां पे देखें, आपको उसका जो है, वो logo नजर आ रहा है, Key to Success का, और दोस्तों जिस भी extension का logo हो, मतलब PNG का हो, या जिफ का हो, या आपका JPG का हो, ये भी आपको पता हुआ होना चाहिए, अब हम इस logo को जो है, अपने उस जो आज की हमारी assignment है, उसके अंदर यूज करेंगे, तो हमने इसका path भी देख लिना है, तो यहां पे जब आप click करोगे, तो यहा path है, जहां पे ये logo रखा हुआ है, तो हम अपने notepad के उपर चलते हैं, और मैं आपको जो है, वो code लिखना फिखाता हूँ, आपने कैसे लिखना है, हम HTML से start लेंगे, हमने angle bracket लगाई, HTML लिखा, angle bracket close कर दी, अब ये HTML जो है, ये boxes की game है, हम जो भी box open करेंगे, हम उसको back flash के अच्छा है, वो close जरूर करेंगे, मैंने HTML को copy किया, और नीचे लाके paste किया, और इसके साथ एक back flash जो है, वो मैंने लगा दी, इसका मतलब ये है, कि HTML का जो box मैंने open किया था, वो मैंने साथ ही close कर दिया है, जब आप ऐसा करेंगे, तो उसमें जो है, आप को गलती के जो चा copy किया, और यहीं पर ही paste कर दिया, और इसको भी मैं back flash लगा के, जो है, वो close कर देता हूँ, अब इस head वाले box के अंदर, जो है, मैं एक title का box open किया, और title के box को फिर मैं copy करता हूँ, और यहां paste कर देता हूँ, अब इस title के box को भी जो है, back flash लगा के, मैंने close कर दिया, अब इ यहां पर फॉर टाइम बिंग आप लोग मेरा चैनल देख रहे हैं तो यहां पर मैं लिख लाओं जी विर्चुल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विफिज और आगे जो है मैं यह दो कॉलन लगा के लिख रहा हूं जी यूट्यूब चैनल यह टाइटल जो है आप लोगों ने अपनो नाम भी लिख सकते हो ठीक है आप लोगों ने यह नहीं लिखना है आप लोगों ने फिरस अपना या तो नाम लिखना है या आप अपना आईडी लिख सकते हो या यहां पे आप IT430 e-commerce assignment number one solution लिख सकते हो वो लिखना है यह मैंने आपको समझाने के लिए टाइटल डाला हम सबसे पहले जो है साथ ही इस फाइल को भी जो है वो close कर लेते हैं फाइल पे गए और फाइल पे जाने के बाद हमने save as के उपर जहां क्लिक किया save as पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यह फेव का डालॉग बाक्स आ जाएगा अब यहां पे जहां पे आपने फाइल का नेम लिखना है वहां पे मैं लिख देता हूं जी IT430 और इसकी solution अफाइनमेंट नमबर वन जब आप उस फाइल का नाम लिख लेंगे तो उसके बाद dot html यह dot html आप लोगों ने ज़रूर लगाना है यहां से मैं desktop select किया और desktop select करने के बाद मैंने इसको कर दिया save जब हम इसको save कर देंगे और वापस अपने desktop के उपर आएंगे तो यहां पर देखें यह एक आपको अगर आपके पास chrome install है तो chrome की अगर आपके पास internet explorer है या आपके पास firefox है तो उफ जैसी एक file यहां desktop के उपर बन जाएगी आपने इस file को open करने आपन करने के बात यहां पर देखें हम लोगों ने अभी तक फिरफ title आड किया था title के बाद हमने कुछ नहीं आड किया तो यहां पर देखें फिरफ और फिरफ आपके पास state or अपर लिखा जाओंगा और साथ ही आपको आउटपुट वाली जो विंडो है यह जो हमने ओपन की है इसके अंदर में आप लोगों को आउटपुट भी दिखाता जाओंगा साथ रात तो यहां पर इसके बाद हम लोग बॉड़ी का टैग शुरू किया बॉड़ी का टैग जो है हम उसी त पूरे का पूरा कोड़ जो है वो लिखेंगे दोस्तों इसके साथ ही मैं आप लोगों को बताता चलो कि जिन बच्चों को स्टी एमल में मसला आ रहा है उनको समझ नहीं आ रही स्टी एमल की तो मेरा कोर्स भी अवेलेबल है 24 आर 7 टीचर्स ऑनलाइन के उपर और उस चैनल का जो यूरल है वो इसके डिस्क्रिप्शन में भी मैंने आड कर दिया है तो वो कोर्स बहुत असान है और मोस्त उसके अंदर छे वीडियो हैं वो मेरे ख्याल में आपकी मैक्सिमम जो है वो एक से डेट घंटे की बनेंगी तो अगर आप वो सुन लेते हो एक से डेट तो वो इंशालला कोर्स जो है आपको कम्प्लीट फाइदा देगा आपके इम्तिहान में भी काफी हल्प होगी और आपको समझ आ जाएगी इसके बाद दोस्तों इस बॉडडी वाले पोर्शन के अंदर जो है हम लोगों ने अपने बाकी के टैग लिखने हैं हमने सब से प पड़ी होई है एस आर फी लिखेंगे एकवल लगाएंगे और इंवर्टिट कमाफ के अंदर जो है हम लोग अपनी इमीज जहां पर हमने रखा है तो मैंने अपना जो इमीज है वो इड्राइव के अंदर रखा था इड्राइव के बाद जो है वो मैं कॉलन लगाऊंगा और कॉलन के बाद जो है एक पैक्सलाश ए उसके बाके बार फिर मैं उस फाइल का नाम लिखूँंगा उस फाइल का नाम है वो के कि टू सुक्सेश और डॉटपी and J जो है वो उसकी brought रूख्टन्शन थी तो यह यह यहां पर लिखने के बाद अगर आपकिLEY यह और आप ज refresh जब किया तो यहां पर देखें मेरे पाफ image है वो आ गया लेकिन हमें जो output दिखाई गई है उसके अंदर जो हमारा image है वो आपका right side पर है तो वो करने के लिए आप क्या करोगे आप इसी tag के अंदर लिखोगे align align एल आई जी एन अलाइन इक्वल और इन्वेटिट को माफ के अंदर आप लिखोगे और आई जी एच टी राइट और इसको करतों के फिव करने के बाद दुबारा इस पेज को जब आप refresh करेंगे तो आपका इमीज है वो आलाइन होकर राइट साइट पे आ जाएगा इसके बाद दोस्तों हमारे पास जो है कुछ टेक्स्ट की information थी वो हम लिख लेते हैं VUID था हमारा VUID लिखने के बाद हम column लगाएंगे और उसके बाद हमारा था एक text box था तो वो करने के लिए हम लिखेंगे इनपुट के बाद type और equals के अंदर लिखेंगे हम text के हमारा text box आना चाहिए तो हम इस angle bracket को close करेंगे save किया, save करने के बाद हम दुबारा वापस अपने page पे refresh करते हैं तो यहां पे देखें हमारे पास यह VU का ID वाला text box आ गया लेकिन यहां पे एक मैं BR का tag यूफ कर लेता हूं तक के line break आए और refresh किया तो वो हमारा नीचे आ जाएगा हम इसको आप BR के काफे फारे tag जब लगाएंगे तो आपका वो जो page है वो नीचे आ जाएगा हम इसको save करने के बाद refresh करते हैं तो यहां पे देखें अभी और भी थोड़े से आपको BR लगाने पड़ेंगे save किया refresh किया तो यहां पे almost अब ठीक है अब इस text box के अंदर आप लोगों का नाम लिखा हुआ आना चाहिए तो वो आप जहां पे आपने input type is equal to text लिखा है वहां पे जाके आप लिखेंगे placeholder और placeholder के बाद equals और inverted commas के अंदर आप अपना नाम लिखेंगे जैसे मेरा नाम मौफिन है तो मैंने यहां पे लिख दिया जिप मौफिन और मैंने इसको save किय करने के बाद वापस इस page पे आये refresh किया तो यहां पे देखें आपको मौफिन लिखा हुआ नजर आ गया अब हम वापस अपने code पे आ गए और code पे यहां पे हम एक और BR का tag यूज़ करेंगे line break के लिए इसके बाद हमने जो है अपना sorry VU का ID पहले डालना था हम लोग यहा पे मेरा VU का ID आ गया बी आर डाला एक और बी आर डाल दिया यह line break के लिए होता है कि एक line पे जब आप दूफटी line के अंदर लिखते हो इसके बाद name लिखा name के बाद फिर वही input बल्के आपके उस angle bracket के अंदर tag आएगा input type equals inverted command के अंदर आपने लिखना है text और आपने इसमें भी place holder लगाना है और equals के अंदर इसके अंदर आपने लिखना है muffin अपना नाम और angle bracket को close किया इस page पे वापस आए refresh किया तो यहां पर देखें यह muffin लिखा हुआ आ गया इसके बाद आपने एक और दो बार बी आर लिखा और बी आर लिखने के बाद मैंने यहां पर लिखा जी father's name column उसके बाद फिर वही input type equals और यहां पर text लिखा और place holder लगाना है place holder यह इकठा आएगा और इकवल इन्वेटिद को माज के अंदर मैंने लिखा रजा और इस मैंने टैग को कर दिया close और वापस अपने विब पेज पर आके मैंने इसको जब refresh किया तो यहां पर देखें वह father's name वाला वहां पर रजा जो है वो लिखा हुआ आ गया दोस्तों इसके बाद आता है हमारा टेबल के लिए हम लोग टेबल का टैग यूज करते हैं टेबल हमने लिखा और इसके साथ ही हम टेबल के टैग को close भी साथ में कर लेते हैं तो close करने के लिए यहां पर हमने जो है वो लिखना है इसी को मैं copy करके और end पे body से पहले जो है वो लिखके backflash लगा देता हूं यह हमारा table का tag close हो गया अब इस table वाले column के अंदर जो है हम लोग सबसे पहले जो है एक बनाएंगे row row बनाने के लिए tr का tag यूज़ करते हैं और साथ ही मैं tr के tag को close भी कर देता हूं अब इस से हमारी एक row create हो गई अब इस row के अंदर हमने तीन जो है वो column बनाने है बलके चार column बनाने हैं जिसमें एक semester का एक degree का एक subject का और एक grade का हम column बनाएंगे तो उसके लिए हम td यूज़ करते हैं td के और साथ ही मैं td को जो है वो close भी कर देता हूं अब हमने जितने column बनाने हैं तो चार column बनाने हैं तो हम td को चार बार जो है paste कर लेते हैं अब पहले td के अंदर जो है हम लोगों ने जो है लिखना है अपना semester semester इसके बाद हमने दूसरा td के अंदर जो है अपना लिखना है degree के बाद तीसरे td के अंदर हम लोगों ने लिखना है subject उसके बाद आम लोगों ने लिखना है अपना grade और इसको मैंने किया फेव करने के बाद मैं वापफ इस पे अपने web page पे आता हूं इसको refresh करता हूं तो यहां पे देखें वो text तो लिखा हुआ आ गया लेकिन table जो है कोई भी दवर नहीं आ रहा इसके पहले मैं एक BR का tag यह बलके दो यूज कर लेता हूं ताके line break आ जाए अब इस table के अंदर आपने जाके इसको एक और attribute देना है जिसको हम कहते हैं border equals invited को हम आपके अंदर आपने लिखना है one क्योंकि हमने table को border नहीं दिया था इसलिए हमें table output वाली window में नजर नहीं आया हम इसको save करते हैं इस वापफ आके refresh करते हैं तो यहां पे देखें आपको वो table नजर आ रहा है जिसके अंदर जो है वो वो फारा text आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है हम वापफ आते हैं एक और table row बनाते हैं हम एक और table row बनाने के लिए हमने लिखा tr लिखने के बाद जहाए इसको close किया close करने के लिए हम आपको पता है backflash लगा के वो ही tag दुबारा लिख लेते हैं tr का इसके अंदर अब हम लोग चार td लेंगे क्योंकि हमारे table की चार column है हमने td लिखा और इसको फिर backflash के साथ td लिखाया तो हमारा tag जो है वो close हो क्या मैं इसको चार बार जो है वो copy कर लेता हू क्योंकि हमें चार column चाहिए तो copy करने के बाद save किया अब यहां पर सब्सक्राइब पहले semester लिखना है semester हमारा चल रहा है सप्रिंग 2020 वो मैंने लिखा इसके बाद आपने अपना degree program लिखना है यहां पर मैं जैसे जो है MSBA मैंने किया हुआ है तो मैं यहां पर MSBA लिख रहा इसके बाद फिर आप लोगोंने लिखना है subject subject हमारा IT430 है इसके बाद आपने grade लिखना है यहां पर मैं grade जो है वो लिख देता हूँ A plus और इसको मैं कर देता हूँ save करने के बाद हम वापस आते हैं अपनी output वाली window के अंदर इस page को मैं जो है refresh करता हूँ तो यहां पर लिखे से आपने अपनी यह assignment बनानी है दोस्तो मुझे उमीद है आप सब लोगों को यह assignment समझ आ गई ही हो कि तो आप जल्दी से अपना notepad open कीजिए उसके अंदर जो मैंने आपको code समझाया है वो लिखिए और उस file को save कीजिए with the extension of .html और जब आपकी यह output वाली file create हो जा की shape की बनी है दोस्तो मुझे उमीद है आप लोगों की assignment solve हो गई होगी आप लोगों को समझ आ गई होगी दोस्तो आखिर में मैं फिर कहूंगा आप लोग 24R7 teachers online पे जाईए जिन बचों को stml का issue है तो वहाँ पे मेरा stml का भी एक course available है और आप उससे की video सुनने के बाद उठाएं और इन्शालला उससे आपको stml फीखने में मदद मिलेगी दोस्तो मुफिन भाई को इजावत दीजिए मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ उफवकत तक के लिए अलाहाफिज